नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ पूजा शर्मा। वक्त है सुपरफास्ट 200 का, लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर आ रही है नेपाल से, जहाँ कल रात आए भूकंप ने भारी तबाही मचाई है। नेपाल में भूकंप से अब तक एक सौ उनतीस लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 100 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। नेपाल में भूकंप के झटकों से सैकड़ों मकानों को नुकसान भी पहुँचा है।
भूकंप से नेपाल के रुकुम वेस्ट में सबसे ज्यादा नुकसान हुआ। रुकुम वेस्ट के जिलाधिकारी के मुताबिक अब तक वहाँ कम से कम 36 लोगों की जान चली गई है, जबकि मलबे में अभी भी कई लोगों के फंसे होने की आशंका है। रात होने की वजह से राहत और बचाव कार्य में परेशानी जरूर हुई, लेकिन मेडिकल टीम और दवाइयों को लेकर भूकंप प्रभावित इलाकों में जाने के लिए तीन हेलीकॉप्टर्स तैयार हैं।
मौसम खुलते ही काठमांडू से इन हेलीकॉप्टर को भेजा जाएगा। स्थानीय स्तर पर भूकंप प्रभावित इलाकों में राहत और बचाव कार्य युद्ध स्तर पर चल रहा है। भूकंप के झटके रात करीब ग्यारह बजकर बत्तीस मिनट पर महसूस किए गए। नेपाल में भूकंप का केंद्र जमीन से 10 किलोमीटर नीचे था। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 6.4 आंकी गई और झटके इतने तेज थे कि गहरी नींद में सोए लोग भी जाग गए और जान बचाने के लिए घरों से बाहर निकल गए। जगह-जगह अफरा-तफरी मच गई।
आपको बता दें, जाजरकोट, रुकुम वेस्ट, पैंक और नलगढ़ ये वो इलाके हैं जहां पर रात को भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। नेपाल में भूकंप से अब तक कई लोगों की जानें जा चुकी हैं। अगर जाजरकोट की बात करें तो सबसे ज्यादा जानें वहीं गई हैं, बानवे लोगों की मौत हो गई है। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 6.4 मापी गई। भूकंप के बाद नेपाल में कई घरों में बड़ी-बड़ी दरारें पड़ गई हैं। कई मकान ऐसे भी हैं जिनकी छत फट गई है। भूकंप के डर से लोग अभी भी अपने घरों में, घरों से बाहर हैं, क्योंकि कई मकान तो ऐसे हो गए हैं जो अब रहने लायक नहीं हैं।
तो ये तस्वीरें देखिए किस तरीके से भूकंप के बाद जो मकान थे उनमें दरार पड़ गई और भूकंप से नेपाल में इतनी भीषण तबाही मची है कि नेपाल में भूकंप के कारण 70 लोगों की मौत की खबर भी सामने आई है। मकान ऐसे हो गए हैं कि जो अब रहने लायक नहीं रहे। तकरीबन 11 बजे के बाद ये भूकंप आया, जिसकी वजह से इतनी तेज ये भूकंप था कि लोग घरों से बाहर निकल गए। रिक्टर स्केल पर 6.4 भूकंप की तीव्रता मापी गई। वहीं नेपाल के पीएम पुष्प कमल दहल प्रचंड भूकंप प्रभावित इलाकों में पहुंच गए हैं। प्रधानमंत्री प्रचंड जाजरकोट पहुंचे हैं, जहां सबसे ज्यादा नुकसान बताया जा रहा है। प्रधानमंत्री प्रचंड मौके पर हालात का मुआयना कर रहे हैं।
तो भूकंप के बाद नेपाल के प्रधानमंत्री प्रचंड भी इस वक्त लगातार प्रयासों में जुटे हुए हैं, लेकिन आज सुबह तक जहां मरने वालों का आंकड़ा 70 था, अब ये बढ़कर एक सौ उनतीस तक पहुंच गया है। वाकई में बहुत बड़ी तबाही हुई है। जाजरकोट की फिलहाल ये तस्वीर आप देख रहे हैं, सबसे ज्यादा नुकसान जान माल का यहीं पर हुआ है। जाजरकोट जहां पर बानवे लोगों की जान चली गई है। रुकुम वेस्ट, पैंक और नलगढ़ यहां पर भी भूकंप के झटके महसूस किए गए और मौके पर हालात का जायजा लेने के लिए पुष्प कमल दहल प्रचंड पहुंच चुके हैं। इस वक्त तस्वीरें आप देख रहे हैं। बहुत मुश्किल है नेपाल के लिए, हिमालय की गोद में बसा हुआ नेपाल एक बार फिर से इस भूकंप क्या की दंश झेल रहा है, भूकंप की मार झेल रहा है। आइए आपको दिखाते हैं इस मैप के जरिए नेपाल में भूकंप से किन किन इलाकों में तबाही हुई है। आप ये पूरी बेल्ट देख रहे हैं, नेपाल का नक्शा आपके सामने है। काठमांडू से लेकर जाजरकोट, जाजरकोट से लेकर रुकुम वेस्ट, ये वो तीन इलाके हैं जहां पर सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। जाजरकोट की हम बात कर रहे हैं, जाजरकोट में जो भूकंप आया उसके बाद बानवे लोगों की जान चली गई है। कई घर ऐसे हैं जिनमें बड़ी बड़ी दरारें आ चुकी हैं, कई घर ऐसे हैं जो ध्वस्त हो चुके हैं और उनमें कई लोगों की जानें चली गई है और कई घर ऐसे हैं जो इतने जर्जर हो गए हैं अब रहने लायक स्थिति नहीं है। और जब भी ऐसा कोई बड़ा भूकंप आता है उसके बाद आने वाले आफ्टर शॉक्स का भी एक डर बना रहता है, इसलिए लोग जिनके घर सेफ है फिर भी वो अपने घरों में जाना नहीं चाहते। पूरी रात उन लोगों ने अपने घर से बाहर खुले आसमान के नीचे रात बिताई है। इस वक्त जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वो आप प्रधानमंत्री की तस्वीरें देख रही हैं। लगातार वो राहत और बचाव के काम का जायजा ले रही हैं, कितना नुकसान हुआ है उसका आकलन ले रही हैं।
तो नेपाल के प्रधानमंत्री मौके पर पहुंचे हैं और ये तस्वीरें देखिए आप, ये जो मैप आप देख रहे हैं, इन तीन इलाकों में भयानक भूकंप आया और इस भूकंप ने काफी ज्यादा तबाही नेपाल में मचा दी है। सत्तर से ज्यादा लोग उनकी मौत हो चुकी है। वहीं ये, ये ही है वो तीन इलाके जहां सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। मकानों में दरार आ गई। रात को जब लोग सो रहे थे तब भूकंप के झटके महसूस किए गए। जाजरकोट, काठमांडू, रुकुम वेस्ट, ये वो तीन इलाके जहां पर सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, पहली तस्वीर, ये तस्वीरें हैं जो मकान, जिनकी मकानों में घर के दरारें आ गई हैं और लोगों को घर में जाने में काफी ज्यादा अभी भी डर लग रहा है, क्योंकि ये दरारों की वजह से घर में रहने में काफी ज्यादा डर लोगों को महसूस हो रहा है, इसलिए अभी भी लोग घर के बाहर ही हैं। भूकंप के बाद नेपाल के ये वही घर हैं जिनमें बड़ी-बड़ी दरारें पड़ गई हैं और कई मकान ऐसे हो गए हैं जो अब रहने लायक भी नहीं रहे हैं।
जी, और इस वक्त हमारे साथ संवाददाता नीतीश चंद्रा लाइव जुड़ गए हैं। नीतीश, बहुत बड़ी तबाही आई है नेपाल में, इतने लोगों की जान चली गई है, फिलहाल वहां पर स्थिति क्या है?
देखिए, अभी राहत और बचाव कार्य जारी है। चूंकि बड़ी त्रासदी है, एक बार फिर नेपाल जो है उसकी धरती डोली है। 2015 की तस्वीर लोगों को जहन में याद आ गई और उस समय जिस तरह से बड़े पैमाने पर तबाही हुई थी, वैसी तबाही तो नहीं है, लेकिन दो जिले जो हैं वो खास तौर से प्रभावित हैं और ख़ास तौर से जो जाजरकोट है वहाँ पर सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है। एक मुश्किल ये भी आ रही है कि चूंकि ये इलाका बहुत ही दुर्गम इलाका है, यहाँ पहुँचना बहुत मुश्किल है, इसलिए यहाँ तक मेडिकल टीम को पहुँचने में या फिर यहाँ से घायलों को निकालने में दिक्कतें आ रही हैं। नेपालगंज वो इलाका है एयरपोर्ट का जो यहाँ से नज़दीक है, तो कोशिश ये की जा रही है कि जो घायल हैं, जो गंभीर रूप से घायल हैं, उनको किसी तरह से नेपालगंज एयरपोर्ट पहुँचाया जाए। और फिलहाल जो है ये आंकड़ा धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, एक सौ उनतीस तक ये आंकड़ा पहुंच चुका है और फिलहाल वहां पर राहत और बचाव कार्य में नेपाल पुलिस और नेपाल।
जी बिल्कुल नीतीश, बहुत शुक्रिया पूरी जानकारी के लिए आपका। हम यही प्रार्थना करते हैं कि जल्द से जल्द जो घायल हैं, जो वहां पर मुसीबत आई है, राहत नेपाल के लोगों को इससे मिले।